पूरे बिहार के अंदर में 5 Crore के राशि हम लोगों ने आवंटित किया है सिर्फ कंबल वितरण के लिए।
5 Crore का कंबल बांटेंगे। ये देखिए कंबल मिल रहा है। कंबल मिला आपको?
हाँ सर मिल गया। हाँ मिल हाँ सर हाँ सर हाँ।
आप लोग को मिला हुआ है? नमस्कार, मेरा नाम आलोक है। आप Live Cities देख रहे हैं। पूरे बिहार में कड़ाके की सर्दी पड़ रही है, आप देख सकते होंगे। जब मैं बोल रहा हूं उस वक्त मेरे मुंह से भी गर्म हवाएं निकल रही हैं, इतनी कड़ाके की सर्दी है। और इस वक्त हम मौजूद हैं पटना के ही अली इमाम नगर में। अ, अली इमाम गली है ये, जहां पर बड़ी संख्या में जो, अ, लोग रहते हैं, जो असहाय लोग हैं, जो ज़रूरतमंद लोग हैं, वो सभी मौजूद हैं। और मंत्री Madan Sahani बिहार सरकार के समाज कल्याण मंत्री हैं, वो देखिए कैसे गाड़ी भर कर जो कंबल हैं वो रात को लेकर निकले हैं। रात के 9 बज चुके हैं और रात के 9 बजे ये पूरा गाड़ी भर कर कंबल लेकर निकले हैं ज़रूरतमंदों के बीच बांटने के लिए। उन सभी के बीच में कंबल वितरण किया जा रहा है और ये रात का समय है। देखिए उन सभी लोगों को, चाहे वो बच्चे हों, हर घर तक कंबल पहुँचे और, अ, हर घर के लोगों को खुद, अ, वो कंबल दे रहे हैं। अ, बात करेंगे, सर्दी का मौसम है, हालांकि अस्थायी रैन बसेरा भी बना हुआ है। ये रात के समय में आपको टीवी देखने का उपाय नहीं सूझा? ये रात को निकले हैं आप?
नहीं नहीं, अभी तो जो ठंड है तो अपने दिल से जानिए पराये दिल का हाल। और फिर सरकार का यह योजना है और माननीय मुख्यमंत्री जी जब हम लोग को इसी जिम्मेवारी को सौंपे हैं तो इस ठंड में जो गरीब लोग हैं उनके लिए विभाग के द्वारा समाज कल्याण विभाग अंतर्गत जो सामाजिक सुरक्षा निदेशालय है उसके तहत हम लोगों ने पूरे बिहार में और ख़ास करके पटना के अंदर में हम लोगों ने लगभग 3500 लोगों तक ये कंबल वितरण का काम किए हैं और अभी यह जारी है और आगे भी हम लोग करते रहेंगे। और ल-, 5 Crore.
नहीं, क्योंकि इतनी कड़कड़ाती हुई ठंड है तो लोग अक्सर हम देखते हैं, ऐसा नहीं है मतलब आप मंत्री हैं और भी मंत्री हैं, हम किसी पर कोई सवाल खड़े नहीं कर रहे हैं, लेकिन अक्सर देखते हैं कि जो बड़े लोग होते हैं वो एकदम भूल जाते हैं, जो ज़मीन से जुड़े हुए लोग हैं, जो असहाय लोग हैं, जिनके पास उतना सामान नहीं पहुंच पाता है। और कई लोग तो ये सवाल भी खड़े करते हैं कि सरकार तो कुछ करती ही नहीं है।
नहीं नहीं, ये इस पर इसमें कहीं से कोई टीका टिप्पणी का आवश्यकता नहीं है।
हैं? कंबल मिला है आप लोग को?
जी सर हाँ।
हैं?
जी सर।
कंबल मिला है?
हाँ इनका सबके मिले हैं,
जी अभी है।
मिला है?
हम लोग के नहीं अभी मिला है।
अभी आप लोगों को नहीं मिला है? दीजिए कंबल दीजिए। देखिए मंत्री जी हैं और, अ, सभी में कंबल देने की बात हो रही है। विपक्ष तो कहती है कि जो बीजेपी है वो सीधा सीधी कह रही है कि आप लोग कोई काम ही नहीं करते हैं, बिहार की जनता से कोई मतलब ही नहीं है।
अच्छा, ये विपक्ष क्या कह रहे हैं ये आप भी देख रहे हैं और यहाँ के लोग भी देख रहे हैं कि सभी।
नहीं देखिए कंबल मिल रहा है। कंबल मिला आपको?
हाँ सर मिल गया।
हैं?
हाँ मिल गया।
आप लोग को मिला हुआ है?
हाँ सर हाँ सर हाँ हाँ।
देखिए इन लोगों को सबको, अ, और लोगों को, अ, कंबल मिल रहा है।
क्या आप कहते थे कि हाँ सबको मिलेगा,
सबको मिलेगा। और पैंतीस सौ तो हम लोग पटना में, पूरे बिहार के अंदर में पाँच करोड़ की राशि हम लोगों ने आवंटित किया है सिर्फ कंबल वितरण के लिए।
5 करोड़ का कंबल बांटेंगे,
सिर्फ का, सिर्फ कंबल वितरण के लिए हम लोगों ने पाँच करोड़ की राशि आवंटित की है।
मतलब वो बांट जाएगी अगले 10 दिनों के अंदर।
और हर हाल में और समय से पहले हम लोगों ने वितरण शुरू कर दिया। ठंड जब से शुरू हुआ और हर बार ऐसा होता था कि विलम्ब भी हो जाता था, इस बार हम लोग पहले से कॉन्शियस थे और इसका नतीजा है कि इस बार हम लोग सभी जगह पर जा कर के पहुंचाएंगे, किसी को कोई कठिनाई नहीं हो। जो सही लाभुक है, जिनको आवश्यकता है, आवश्यकता तो इस ठंड में सभी लोगों को है, लेकिन जो खुद से खरीदने में सक्षम नहीं है और जो सड़क किनारे खास करके रहने वाले हैं या खुले आसमान के नीचे रहने वाले हैं, उन तक हम लोग कंबल पहुंचाने का काम करेंगे। और हमारे विभाग के निदेशक श्री प्रशांत जी भी यहाँ मौजूद है, हमारे विभाग के अन्य सभी लोग मौजूद हैं। हम लोग अभी इसके बाद भी कई जगह पर जा कर के कंबल वितरण करें।
लेकिन हम फिर वही सवाल बात है सर, बीजेपी कहती है कि आप लोगों को जनता से मतलब ही नहीं कोई,
हम उस पर अभी कोई टीका टिप्पणी करने के लिए यहाँ नहीं आए हैं। हम लोग अभी कंबल गरीबों को वितरण करने आए हैं और हम कंबल वितरण कर रहे हैं और इसको जिसको जो लगता है वो कहें हम लोगों से कोई
मतलब एक तरफ मुखिया जहां बिहार में समाधान यात्रा कर रहे हैं, वही जो उनके मंत्री हैं वो गरीबों के बीच है, यही बात ना।
निश्चित रूप से हम सभी लोग अपने अपने काम में लगे हुए हैं।
देखिए जो डिपार्टमेंट के लोग हैं हम उनसे बात करेंगे। नहीं नहीं, 5 करोड़ के कंबल की बात हो रही है तो लगता है कि सब जगह पर सब समय चला जाएगा।
ठीक है, मंत्री जी बोल दिए हैं।
आप निदेशक भी हैं,
देखिए ऐसा है कि पाँच करोड़ का राशि हम लोगों ने वितरण किया है। माननीय मंत्री जी आज हाँ आवंटित किए हैं। माननीय मंत्री जी आज पटना में लगभग लगभग पाँच जगह पे अभी जाके वितरण कर रहे हैं और ये पाँच करोड़ राशि के अंतर्गत अभी तक लगभग पचहत्तर हजार कंबल हम लोगों ने पूरे राज्य में अभी वितरण किए हैं और बाकी ये काम अभी जारी है।
मतलब सब तक पहुंच जाएगा ना सरकार का कंबल।
निश्चित रूप से पहुंचेगा और हम लोग आ, सही जगह पर बांटना तो अलग चीज़ है, दे देंगे तो कितने करोड़ का बंट जाएगा, लेकिन हम लोग को है कि जो सही में इस योजना के हकदार हैं उन तक हम लोग जा कर के इसको वितरण करें, जिससे कि सही लाभुक को और जो इस ठंड में जिनको खुद से खरीदने में कठिनाई है उन तक अभी देख रहे हैं कि हम लोगों ने जो यहाँ पर आ कर के और कई दर्जन लोगों को कंबल वितरण दिया और भी जो आवश्यकता होगा उसको हम लोग करेंगे।
देखिए सभी लोगों को कंबल पहुंचेगा और सरकार के द्वारा जो योजनाएं चलाई जा रही हैं वो ज़मीन धरातल पर उतर रही है नहीं, ज़मीन पर जा रही है नहीं। इसलिए खुद मंत्री Madan Sahani, समाज कल्याण विभाग के मंत्री रात को निकले हैं और गरीबों की बात तो सभी लोग करते हैं, लेकिन गरीब के साथ असल में है कौन, वो तो सही समय बता बतलाता है। समय पड़ने पर उनके साथ कौन रहते हैं कौन नहीं। लोगों के बीच में कंबल बांटे जा रहे हैं। कुछ समय पहले तेजस्वी यादव ने देर रात को ये पहल शुरू की थी, वो भी गरीबों के बीच गए थे, असहायों के बीच गए थे, कंबल बांटे थे। कड़ाके की सर्दी पड़ रही है, उम्मीद है आप अपने घर में सुरक्षित होंगे, सुखी होंगे। लेकिन हाँ, इन लोगों के बारे में भी सोचना जरूरी है जो सरकार सोचते हुए दिख रही है, कार्य करते हुए दिख रही है, जिन्हें इस कड़ाके की ठंड में कंबल भी नसीब नहीं होते हैं, उन्हें कंबल तो ज़रूर चाहिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।